हलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ, आप लोग अच्छे होंगे, श्वश्थ रहें, खुश रहें, मैं अलबेम पब्ली की स्कूल की हिंदे सिचिका, में से साधना त्रिपाथी हिंदे की कक्षा में, आप सभी का हार्दिक श्वागत करती हूँ, बच्च से हम ऐसे ही पढ़ेंगे बिना प्लेस किये, तो आईए, आज हम इसको दोराते हैं, और आप लोग भी हमारे साथ इसे पढ़ेंगे, तो सब दमादरी बुक आप लोग अपन करिए अपना, और चलिए हमारे साथ इसे दोराईए, तो यह हमारे सब दमादरी बुक है, पेज नमबर 20 और 21 तीन अक्षर वाले शब्द आज का हमारा टापिक है तीन अक्षर वाले शब्द पढ़िए और समझे यहाँ पे चित्र भी दिया हुआ है चित्र की सहायता से तीन अक्षर की सब्द हम पढ़ेंगे और उसे याद करेंगे ठीक है बच्चों तो शुरू करते हैं क म ल कमल क ल श कलस यह चित्र भी यह कलस का और यह कमल का म ट र मतर यह मतर है मतर भव न भवन यह भवन हवन है यह हवन है न म क नमक यह नमक है ब त ख बतक यह बतक है इसे हम प्लस करके पढ़ते हैं एक बार का प्लसमा प्लसला कमल का प्लसला प्लस्च कलस्च मा प्लश्टा प्लश्रा माटर भा प्लश्वा प्लश्णा भावण हा प्लश्वा प्लश्णा हावण भा प्लश्टा प्लश्खा बतख ना प्लस मा प्लस का ना मा का बा प्लस टा प्लस ना बटान बच्चों ये तीन वर्णों के आ मात्रिक शब्द है आप पेज नमबर 20 ओपिन करेंगे और इसे बढ़ेंगे नेक्स पेज हमारा 21 है इसे भी हम रीट करते हैं ये पेज नमबर 21 है पढ़िए और समझे का प्लस ला प्लस मा कलम ये कलम है बा प्लस गा प्लस टा भागत ये भागत है ना प्लस या प्लस ना नायन ये नैन का सित्रवी बनाए है मा प्लस हा प्लस ला महल ये महल है मा प्लस गा प्लस रा मगर ये मगर है ये पानी में रहता है आप लोग को पता है बचो ये प्लस प्लस ला प्लस ना वजन यह बजन है सा प्लेस रा प्लेस का शड़क यह शड़क है एक बार इसे हम फिर से दुरह आते हैं कालमा भागत भागत नायान नायान माहल माहल मागर मागर शहद शहद वजन शड़क शड़क तो यह तीन वर्णों के सब्द कम्प्रिट हुएं बच्चों आप लोग सब्द मादरी बुक उपेन करेंगे पेस नंबर 20 और 21 तीन वर्णों के सब्द शित्र की सहायता से आप लोग इसे पढ़ेंगे और याद करेंगे आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद जीन वर्णों